हेलो एवरीवन, कैसे आप सब? उम्मीद है आप सब अच्छे होंगे। मैं हरीश साहू, Abhipsa Education For excellence इस ऑनलाइन प्लेटफॉर्म में आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। तो बच्चों, हम जो है पिछले लेक्चर में किसके बारे में डिस्कस करके आए थे भाई? हम जो तीन से चार नंबर के जो क्वेश्चन थे उसके बारे में डिस्कशन करके आए थे और बात कर रहे थे किसके बारे में? बात कर रहे थे जीवों के विकास के जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है उसके बारे में। तो आज हम उसी कड़ी में शुरुआत और करेंगे भाई, किसके बारे में सर? वही जो क्वेश्चन बच गया था उस पर डिस्कशन करना चालू करेंगे। क्या सर वो तीन नंबर जो क्वेश्चन बच गया था जिसका लास्ट हम कराने वाला था वो भी क्या था? जीवाश्म के बारे में, उसको भी लेके चलेंगे और साथ ही साथ क्या करेंगे, और जो बच गया क्वेश्चन जिससे आने की चांस क्वेश्चन बहुत ज्यादा है भाई, किसमें? एग्जाम में सर, उसके बारे में डिस्कस करने वाले हैं। तो मैं बता दूं फिर से कि हम कक्षा दसवीं विज्ञान के बारे में बात कर रहे थे भाई, जो कि हमारा क्या है भाई, एग्जाम सीरीज मिशन दो हज़ार तेईस जो चल रहा है उसके अंतर्गत हम आज पढ़ रहे हैं भाई, क्या हम पढ़ रहे हैं इक्कीस सात का चैप्टर नंबर एक, जो कि क्या है, तीन तथा चार अंक वाले प्रश्न है और चैप्टर का नाम है इवोल्यूशन, जीवों का विकास। तो चलो भाई शुरुआत करते हैं भाई आज का जबरदस्त और मस्त वाले क्वेश्चन के बारे में। चलो भाई देखते हैं क्या है प्रश्न, जीवाश्म क्या है। देखो जीवाश्म क्या है भाई, ये प्रश्न आता है, इंपॉर्टेंट है, दो हज़ार बाईस में पूछा गया था। हालांकि दो हज़ार बाईस में पूछा गया है लेकिन इस साल नहीं आ सकता है भाई, चांसेस है, लेकिन जानना भी जरूरी है। दो हज़ार बाईस में पूछा गया है सर, क्या है जीवाश्म, क्या है ये बताइए। तो जीवाश्म बोलते हैं आपको पता चल रहा है सर, जीवों का कुछ मिलता होगा सर बचा खुचा चीज, वही बोलते हैं जीवाश्म। मतलब जो टूट गया या फिर जो खत्म हो गया लेकिन फिर भी कुछ बचा हुआ है। मतलब बात करूं तो उसको बोलूंगा मैं क्या, कुछ ऐसे जीव है जो विलुप्त हो गए हैं एवं उनके बचे हुए कुछ अवशेष है, जीवाश्म कहलाते हैं। जिसको कहाँ रखा जाता है भाई, म्यूजियम में रखा जाता है। जिसको किसी क्या एक ऐसे म्यूजियम या फिर एक ऐसे जगह जहां संग्रहण करके रखा जाता है उसको बोलते हैं क्या, म्यूजियम। तो मैं बात करूं, हम सुने भी हैं कि सर ये जो कुछ चीज है उसको हम वहां रख दिए हैं या फिर वो उस वाले म्यूजियम में। मैं बात करूं जैसे अब मैं क्रिकेट की ही बात करूं तो क्रिकेट में हम जब हमें वर्ल्ड कप मिला था, है ना, जब हमारे टीम को, जैसे टीम इंडिया हमारी है वो दो हज़ार ग्यारह में वर्ल्ड कप जीता, तो उसमें जो विनिंग शॉट मारे थे हमारे एम एस डी सर ने, है ना, महेंद्र सिंह धोनी ने, तो उस वाले जो बैट है, है ना, जो रीबुक का बैट है, मैं किसी बैट या फिर किसी भी शख्स का मैं प्रचार प्रसार नहीं कर रहा हूं भाई, है ना। तो मैं क्या बोल रहा था, हाँ, तो जो बैट है उस बैट को एक ऐसा आ, कहा जाता है, एक दर्जा दिया गया कि यही विनिंग शॉट इस, इस शख्स ने मारा विनिंग शॉट और यही जो बैट है इसी से हम जीते हैं, है ना। एक रहता है ना भाई कि लास्ट मोमेंट में जिसने सिक्स मारा या फिर जिसने विनिंग जीता है तो वो बहुत इंपॉर्टेंस होता है। वैसे ही उसको क्या किया, संग्रहण करके रखा गया और उसकी बोली लगाया गया और वो बहुत ज्यादा रेट में बिका गया, है ना। तो ये सब हुआ तो वो चीज खास बनाती है उस चीज को। तो वैसे ही हमारे जीवों के विकास में जब कुछ ऐसे जानवर या फिर कुछ ऐसे क्या थे भाई, ऐसे बहुत बहुत चीज जो कि संग्रह के रूप में रहा और उसे खत्म होने के बावजूद वो है, इससे ये चीज समझ में आता है सर कि ये जीवाश्म उसी बोल सकता हूं मैं, कुछ ऐसे जीव जो विलुप्त हो गए हैं लेकिन उनके बचे अवशेष जीवाश्म कहलाते हैं। जैसे कि अगर मैं बात करूं, सबसे पहले मैं एग्जांपल देना चाहूंगा तो मैं दूंगा किसका भाई, मैं दूंगा डायनासोर का। अब डायनासोर जो है वो क्या है, खत्म हो चुके हैं लेकिन उसके अवशेष है म्यूजियम में मिलते हैं हमें, ठीक है। तो उसके बारे में बात कर रहा था, तो साथ ही साथ कुछ ऐसे जैसे एलिफेंट की बात करूं तो एलिफेंट भी कुछ ऐसे जो है जो खत्म हो गए हैं, उनके भी कुछ प्रजाति का बात करूं तो वो भी उसके क्या है जीवाश्म ऐसे दिखाई देंगे, दिखाई देंगे कि नहीं भाई। तो ये हुआ उसका जीवाश्म, ठीक है। वैसे और बात करूं तो जैसे कुछ जो है आपको क्या दिखाई दे रहा है भाई, ये देखो कैसे दिखाई दे रहा है आपको, छिपकली जैसे दिखाई दे रहा है, है ना। वो भी उसके क्या है अंतिम जो कड़ी है, है ना, जो बच जाता है उसे खत्म होने के बावजूद जो बच जाता है उसके क्या मतलब पुर्जा <laughs> कहा जाए तो उसके अंतिम पुर्जा जो है बचा हुआ रहता है, वो कहलाता है जीवाश्म, ठीक है। तो ये हुआ है इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। जैसे देखो ये दिखाई दे रहा है आपको, ये दिखाई दे रहा है ये भाई क्या है, ये आपका डायनासोर का क्या है भाई, अंतिम पुर्जा आपका क्या है, इसका पूरा हड्डी जो है ये सब चीज दिखाई दे रहा है, ठीक। तो ये सब हुआ बात क्या भाई जीवाश्म के बारे में, तो ये अच्छे से समझ गए होंगे भाई, ठीक है। अब हमारे एग्जाम सीरीज मिशन 2023 जो चल रहा है भाई, इसमें आप अच्छे से पार्टिसिपेट कर रहे होंगे और जो बच गए होंगे आपके दोस्त लोग उनको भी बिल्कुल बताइएगा, ठीक है बच्चों। अब चलते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर भाई। अब देखते हैं भाई नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, जीवों के विकास के सिद्धांत के मुख्य बिंदु क्या है भाई, जो कि 2019 से पूछा गया था। क्या है भाई मुख्य बिंदु बताओ भाई। हमें क्या पता चलता है सर कि जीवों के विकास जो है उसके मुख्य बिंदु ये है कि प्रत्येक जीव जो है उसके कुछ पूर्वज पूर्वज ही उसकी उत्पत्ति किए रहते हैं, ठीक है सर, जो कि एक समान के पूर्वज से हुआ है, एक बात हुई। दूसरा बात ये कि ये जो प्रत्येक जो क्या है पूर्वज जो पैदा किए हुए हैं अपने, है ना, जो प्रजाति चली आ रही है वो अपने लिए नया नया स्थान ढूंढता है और उसमें अनुकूलित रहता है। ये भी बात समझ में आई सर, जैसे कि मैं डिस्कस किया था प्रीवियस लेक्चर में भाई, है ना। अब ये तो हुआ सर, ठीक है। अब वो तो समझ में आया कि वो अपनी प्रजाति बना के रखा हुआ है और वो जो एक स्पेसिफिक जगह भी डिसाइड कर लिया है, चलो ये भी समझ में आया। अब वो उस हिसाब से, उसके अनुकूलता के हिसाब से वो क्या करता है, अपना आयु काल भी डिसाइड करता होगा, या फिर वो खुद नहीं करते हैं, उनके जो रहन सहन है, उनकी जो प्रवृत्ति है वो उनके आयु के भी डिसाइड हो जाता है। कौन पाँच साल जिएगा, कौन दस साल जिएगा, कौन सौ साल जिएगा, कौन डेढ़ सौ साल जिएगा, ठीक है सर। और प्रत्येक जीव में विविधता पाई जाती है, कोई दस साल जी रहा है सर, क्यों? क्योंकि वो जो इसका कैटेगरी अलग है, कोई जल में रह रहा है, कोई थल में रह रहा है, कोई हवा में उड़ रहा है, कोई पेड़ में लटक रहा है, है ना भाई। तो ये सब क्या है भाई, जीवों के विकास के कुछ सिद्धांत है, सिद्धांत है, मुख्य सिद्धांत है जो कि आपको लिखना है भाई इसके बारे में। और पूरा डिटेल्स आपको अगर देखना है तो बिल्कुल हमारे ऐप में आइए बच्चों, और उसको पूरा आप रट के और पढ़ के और जम के मेहनत करके आप अच्छे से लिख लीजिए, ठीक है। तो ये बात हुई, ये जो आपका बेसिक इसका आंसर जो मैं आपको बता दिया हूँ, आप इसको बिल्कुल डिस्क्राइब करके लिख सकते हैं, ठीक है। अब चलते हैं भाई नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बोलता है, जीवों के विकास में चयन और अनुकूलन की क्या भूमिका है? भाई भाई मैं डिस्कस किया था चयन मतलब सिलेक्शन कैसे होता है और अनुकूलन, अनुकूलन कैसे, अनुकूलित वातावरण में रहने से क्या होता है और कैसे होना चाहिए, ये सब के बारे में डिस्कस किया। चलो देख लेते हैं, कुछ थ्योरी है उसका, उसको भी पढ़ लेते हैं। क्या बोलता है सर कि जीवों के विकास में प्राकृतिक चयन एवं अनुकूलन की महत्वपूर्ण भूमिका होती है, क्योंकि विकास के लिए प्राकृतिक चयन उसी जीवों का होता है जो अपने में सभी जीने वाले अनुकूलित लक्षणों को रखता है। उसी जीव को विकास के लिए प्राणी तथा वनस्पति जगत में चयन किया जाता है। क्यों? क्योंकि भैया वो प्राकृतिक जगह में आ रहा है। देखो क्या बोल रहा है, क्योंकि विकास के लिए प्राकृतिक चयन है ना, जो नेचुरल सिलेक्शन जो हो रहा है, जो प्रकृति चयन कर रही है, वो उसी जीव का होता है जो अपने में सभी जीने वाले अनुकूलित लक्षणों को रखता है। अब मैं बोलूं, अब आप देखो, अब आप मैं सिंपल एग्जांपल दूं कि आप जो है अब कहाँ पहुंचे हैं, आप पहुंचे स्कूल। अब गर्मी की मौसम आई, अब गर्मी की मौसम आई, स्कूल पहुंचे, सर एक्स्ट्रा क्लास ले रहे हैं, आपको गर्मी लगने लग गया, पंखा बंद हो गया, लाइट बंद हो गया, अब क्या करोगे? आप सर को बोलोगे सर एक्स्ट्रा क्लास मत लो, कल क्लास लेना, चलो ठीक है। फिर गर्मी क्लास में देखो, गर्मी के दिन में ये बात हुई, ठीक है। अब, अब क्या हुआ, आप जो ये जो है गर्मी के दिनों में आप जो वो पंखा और हवा वाली बात आई तो आप मैनेज नहीं कर पाए, ठीक है। लेकिन आपको वही दोस्त जो आज साल भर नहीं पढ़ा है या फिर जो उसको पढ़ना ही है, चाहे एक्स्ट्रा क्लास कुछ भी हो या जो भी बात रहे, वो क्या गया, गया एक्स्ट्रा क्लास में भी गया, पा, पानी लाइट वाइट जो भी रहे ना रहे उसको पढ़ने से मतलब था। वो क्या किया, दो घंटा तीन घंटा जितना लेक्चर बैठा था वो बैठ ही गया। फिर क्या हुआ, वो जो है ना उसको तबीयत खराब हुआ ना कुछ हुआ, वो मैनेज करके चल दिया और पढ़ाई करके टॉप मार दिया। बात की बात है, चलो टॉप मारा या क्या क्या किया, ठीक है। तो क्या समझ में आया हमें, हमें ये समझ में आया कि सर जो अनुकूलित वातावरण में जो अब्जॉर्ब किया लड़का है ना, जो पढ़ा, वो क्या हुआ, वो उसमें एब्जॉर्ब कर लिया उस, उस चीज को, समझ गए उस चीज को, तो क्या हो गया, वो जो है पढ़ के आगे बढ़ गया। और कुछ जैसे कि आप है ना, आप क्या किए, आप जो है क्या किए, गर्मी लग रहा है निकल गए, ठीक है, तो आप नहीं कर पाए, तो आपके लिए अनुकूल वातावरण नहीं बना क्योंकि आप बना नहीं पाए, लेकिन आपके दोस्त को बन गया तो वो बना लिया। वैसी ही बात करूं यहाँ, तो यहाँ पर हमें क्या समझ में आया कि सर जो, जो जीव जो है उसके प्राकृतिक चयन के लिए जो अनुकूल वातावरण बनता है उसी का ही प्राकृतिक चयन होता है और बाकी किसी का नहीं हो पाता। ठीक, बात समझ में आया। कब पूछा गया था भाई, 2017 में। ठीक, कैसे लिखना है समझ में आया, यहाँ तक की बात समझ में आया भाई। आगे बढ़े, अब देखते हैं सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भाई, इसके बारे में मैं स्टार्टिंग में ही इसका डिस्कस कर लिया था क्या होता है करके, और थोड़ा सा समरी टाइप में बताया था कि ये होता है करके, और अब मैं भी बताऊंगा करके। तो हमारे पास ज़्यादा टाइम नहीं है, लेकिन फिर भी इस पर चर्चा करेंगे। क्यों? क्योंकि ये सर इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दो हज़ार सत्रह पूछा, अठारह पूछा, बीस में पूछा है सर, अब ये तेईस में पूछ रहा है। अब ये होता क्या है सर, आप तो जान के भी आए होंगे, सुन के भी आए होंगे, पढ़ के भी आए होंगे, उम्मीद है मुझे। अगर नहीं भी पढ़े होंगे तो हम बता ही देते हैं। सजातीय और समवृत्ति लक्षण क्या होता है, कुछ थ्योरी है सर, देख लेते हैं क्या है। अब ये बोलता है सर कि सजातीय लक्षण क्या है भाई। डार्विन सर के द्वारा किए गए अवलोकन से हमें पता चला कि जीवों के अंग तो उत्पत्ति तथा संरचना में समानता रखते हैं, ठीक है, और लेकिन कार्य अलग होता है भाई। देखो उत्पत्ति मतलब जो बन के आया है पहले से और उसकी संरचना दिख भी रहा है वैसी, है ना, लेकिन कार्य अलग अलग कर रहा है, उसको क्या बोलते हैं? सजातीय लक्षण बोलते हैं। कौन बोल रहा है? डार्विन सर बोल रहा है, ठीक है। अब जैसे चमगादड़ का पंख है, सील के पंख है, है ना, भेड़ है, कहाँ गया जी, हाँ, भेड़, मनुष्य, कुत्ता तथा छछूंदर के अग्रपाद की जो आंतरिक संरचना है वो एक समान है एवं उनकी उत्पत्ति एक समान पूर्वज से हुई है, लेकिन उनके कार्य अलग अलग है। चमगादड़ के पंख उड़ने के लिए, सील के पंख तैरने के लिए, मनुष्य के अग्रपाद जो है वस्तुओं को पकड़ने के लिए काम आते हैं। देखो बात समझ में आई भाई, कैसे बोल क्या रहा है? चमगादड़ का पंख यूज होता है, सील के पंख यूज होता है, भेड़ के, भेड़, मनुष्य और कुत्ता के अग्रपाद, है ना, है ना। अग्रपाद मतलब क्या, आपके जो सामने वाली पोर्शन है, सामान को पकड़ रहे हो, इसका यूज कर रहे हो आप सामान को पकड़ने में, पढ़ाने के लिए इसका यूज कर रहा हूँ। और जैसे मैं बात कर रहा था चमगादड़ का पंख, वो भी तो उसका है ही, स्ट्रक्चर में सामने में है ही वो, लेकिन वो उड़ने के लिए काम आ रहा है। लेकिन हमारा जो हाथ है वो क्या कर रहा है, उड़ने के लिए काम आ रहा है क्या? काम अलग अलग हो रहा है, लेकिन ओरिजिन मतलब उसको शुरुआत जो है, पूर्वज जो है हमारा, हम, हम दो हाथ लेके आए, हमारे जो पूर्वज है वो भी दो हाथ लेके आए थे, है ना। उससे पहले जो हमारे पूर्वज जो बंदर थे वो भी दो हाथ लेके आए थे सर। इसका मतलब ये समझ में आया कि ओरिजिन तो सेम ही है सबका, लेकिन वर्क जो है इसका भी देखो चमगादड़ का देखो वो भी वैसी आ रहा है, उसका भी जेनेटिक्स जो है जैसे चल रहा है वो भी उसी फॉलो कर रहा है, वो भी उत्पत्ति जो है संरचना भी समान ही रहता है, लेकिन उसका काम जो है अलग अलग हो जाते हैं, ठीक है। मतलब देखो जो प्रोसेस होता है अंदर में बायोलॉजिकल प्रोसेस वो सबका हो रहा है सर, लेकिन वर्क जो है अलग अलग दिखाई दे रहा है। तो ये बात हुई सजातीय लक्षण। ठीक, आगे बढ़े, आगे हम देखते हैं क्या समवृत्ति लक्षण। ये क्या बोलते हैं सर? कुछ अन्य लक्षण जैसे तितलियों और पक्षियों के पंख की बात करूं, ये जो कार्य समान करता है, ठीक है, लेकिन उनकी उत्पत्ति एक समान नहीं है। कैसे? पक्षी के पंख उसके अग्र पैर से बने हैं, ठीक है, पक्षी के जो पंख है, है ना, कुछ पक्षी के ऐसे पंख है जो अग्र, देखो अग्र पैर से बने हैं, जबकि तितलियों के पंख उनके पैर से नहीं बने हैं, बल्कि मुख्य रूप से त्वचा से बने हैं। मतलब मैं बात करूं अगर तितली की, तो तितली का जो पंख बना हुआ है उसको भी पैर से बना, मतलब पीछे से बना रहना चाहिए, जैसा कि कुछ पक्षी का बना रहता है। लेकिन तितली है ना, तितली जो उड़ने के लिए किसका यूज करता है भाई, अपने पंख का यूज करता है, जो कि उसकी त्वचा में लगा हुआ है, पहले से जुटा हुआ है। मतलब ये अगर बात करूं मैं, ये अगर बात करूं मैं तितली के बारे में, तो वो जो उड़ने के लिए यूज कर रहे हैं अपने पंख, है ना, वो भी उसके क्या है भाई, ये उड़ने के काम आ रहा है। और कुछ पक्षियों का देखो, क्या पक्षी है अपना, कुछ पक्षियों के पंख जो उसके कार्य क्या है भाई, उसका भी उड़ने के काम आता है, लेकिन ये जो है क्या है, पक्षी के पंख उसके अग्र पैर से बने हुए हैं, है ना, अग्र पैर से बने हुए हैं, आगे के पैर से बना हुआ है पक्षियों के पंख। लेकिन बात कर रहा हूं किसका, तितली का, उसका भी अग्र पैर से बनना चाहिए, लेकिन वो तो क्या उसका त्वचा में लगा हो, उसका क्या रहता है, ये सब पूरा बॉडी से चिपका रहता है, पहले से लगा रहता है, वो अलग से अलग से दिखाई नहीं देता, वो लगा हुआ दिखाई देता है। लेकिन काम क्या कर रहा है, उड़ने का ही काम कर रहा है ना भाई। तो ये क्या होगा, ये होगा आपका समवृत्ति लक्षण। ठीक है बच्चों, लक्षण समवृत्ति लक्षण कहलाते हैं। ठीक है, ये बात समझ में आया, तितलियों के पंख व पक्षियों के पंख इसके एग्जाम्पल है। कब पूछा गया था सर, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और ये बिल्कुल आपको याद रखना जरूरी भाई। थोड़ा बहुत और थ्योरी और बढ़ाना चाहो तो बढ़ा सकते हो, चार नंबर की इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ठीक, यह बात तो समझ में आई। अब क्या हुआ बचा सर, अब बात ये बच गया हमारा कि कुछ कुछ ऐसे जगह है जहां पर क्या भाई डार्विन सर गए थे, उनका रिसर्च किए और उन्होंने कुछ कुछ स्पेसिफिक बुक के बारे में भी डिस्कस किया था, जो कि आपके लिए क्या भाई एक नंबर के क्वेश्चन के लिए इंपॉर्टेंट है। मैं ज़्यादा डिस्क्राइब इसलिए नहीं किया क्योंकि हमें इस पर भी चर्चा करनी थी, क्वेश्चन पर भी डिस्कस करना था और उसके लिए आपको बिल्कुल हमारे ऐप में बिल्कुल आना पड़ेगा, तब जाकर आपको अच्छे से और समझ में आएगा भाई। लेकिन बाकी इसमें जितना भी कंटेंट बताया गया है और जितना आपको दिया गया है वो सफिशियंट है, आप इसको बिल्कुल पढ़िएगा और पूरा डिटेल्स के लिए आप बिल्कुल हमारे दिए गए नंबर पर भी आप डिस्कस कर सकते हैं भाई। और हमारा एग्जाम सीरीज मिशन दो हज़ार तेईस चल रहा है और कुछ कुछ क्वेश्चन जो बच गए थे इस चैप्टर का, है ना, वो बिल्कुल इंपॉर्टेंट में से ही है, लेकिन ज़्यादातर नहीं पूछा गया है तो मैं ज़्यादा रिपीट नहीं किया ना, शामिल नहीं किया हूँ, लेकिन फिर भी आप बिल्कुल देख के चलिएगा। और अगर आपको पूरा जानकारी लेना है तो हमारे दिए गए नंबर पर भी डिस्कस करिए, बिल्कुल फ़ोन करिए। और अगर आपको टेंशन होती है, एंजाइटी होती है, आपको अगर एग्जाम का फियर होता है, है ना, एग्जाम कैसे करूं, अब पंद्रह दिन बचा है, दस दिन बचा है, ये प्रेशर आता है अगर आपको, तो बिल्कुल हमारे दिए गए नंबर में डिस्कस करिए, फ़ोन करिए। हमारे यहाँ करियर काउंसलिंग भी किया जाता है बच्चों, आप बिल्कुल हमसे अपडेट लीजिए, बिल्कुल जुड़िए। तो आज के लिए इतना करते हैं और मिलते हैं हम नेक्स्ट चैप्टर में बच्चों, ठीक है।